Assalamu alaikum ladies and gentlemen, my brothers and my sisters I welcome you to my channel which is learning यहाँ पे हम बहुत सारी चीज़े सीखते हैं मैं एक बात कहना चाहूँगा आप लोगों से कि आप लोग मेरी वीडियो से अगर पसंद करते हैं तो उन लोगों के साथ जरूरी शेयर कीजिए जो लगता है आपको कि जो इस चीज़ के ज्यादा लाइक हैं जो सीखना चाहते हैं लेकिन उनको उपर्चुनिटीज नहीं मिलती तो यह हो सकता है कि इनके लिए कुछ काम हो जाए प्रिविस वीडियो में हम लोगों ने बात की थी के question forms के बारे में के confirmative questions क्या होते है informative questions क्या होते है informative question को हम थोड़ा से extend करेंगे क्योंकि यह extended part वीडियो में बना रहा हूँ और यह related है हमारे informative question के साथ so more information is gonna be given तो अभी मैं आपको बताता हूँ के informative question में मैं आपको बताया था कि हम सवाल पूछते हैं information हासिल करने के लिए लेकिन information कौन सी information किस के बारे में information subject के बारे में या object के बारे में आज की वीडियो जो deal करती है subject questions के बारे में और object questions के बारे में सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा subject questions क्या होते है subject questions वो questions होते हैं जो हम सवाल पूछते हैं या हम जो सवाल यूज करते हैं subject के बारे में पूछने के लिए मैं आप से पूछता हूँ अगर कोई सवाल तो उसमें अगर मैं subject के बारे में पूछूँ information मुझे subject के बारे में चाहिए तो वो subject question कहलाता है और अगर मैं आपसे सवाल पूछता हूं और इसमें मैं आपसे object के बारे में पूछूँ यह object के बारे में information मुझे चाहिए तो वो object question कहलाता है मज़े की बाद यह कि दोनों यह जो हैं यह डव्यू एच क्वेस्चेंज ही होते हैं लेकिन डव्यू एच क्वेस्चेंज के अंदर मतलब इन्फर्मेटिव क्वेस्चेंज होते हैं इसके अंदर हमें या तो subject की information चाहिए और object की तो हम शुरू करते हैं subject question की जानिब से पहले हैं पहले सीखते हैं कि subject questions कैसे subject होते हैं या इनकी example किया है मैं आप से एक सवाल पूछूँगा और आप मुझे बताएगा इसमें मैं किस चीज़ के बारे में पूछ रहा हूं सवाल बहुत सिंपल है who broke the table in the class yesterday मैं किस के बारे में पूछ रहा हूं सबसे पहले question कौन सा है confirmative यह informative question है क्योंकि WH यहां पर लगा हुआ है question word यहां पर मौजूद है दूसरा मेरा सवाल मैं किस के बारे में information हासिल कर रहा हूं मुझे किस के बारे में information चाहिए subject या object इसको देखने का तरीका यह है कि आप इसका जब जवाब बनाएंगे तो इसके answer के अंदर आप ज़रा गोर से देखिएगा कि कौन सी चीज मिसिंग है मैं मैंने आप से पूचा who broke the table in the class yesterday who broke so इसका जवाब क्या होगा जवाब में पहली जो चीज है वह हमारी missing है जिसका जवाब आप लोगों को मुझे देना है और वह जो पहली चीज होती है उसको हम कहते है subject तो यहाँ पर आप बोलेंगे Sam broke the table in the class yesterday Sam कि आप position यहाँ पर देखिए वह subject के तौर पर काम कर रहा है यह मतलब subject है वह अब of course जिसमें subject के मुझा जाए वह subject question होता तो यह जो मैंने question आप से पूचा है subject question था मैं पूछता हूं आप से object में पहले आपको बताता हूं कि object question कुन सा होता है यह वह questions होते हैं जिसमें object के बारे में information हासिल करते हैं example जल्दी से ले लीजिए देखते हैं कि what did you play yesterday आपने कल क्या खेला इसके अंदर में आपसे जो information मांग रहा हूं वो information object के मुतालिक है कैसे आप इसा कैसे कैसे सकते हैं कि object के मुतालिक information है जरा आप इसका answer बनाईए आप जैसी इसका answer बनाएंगे देखिए कहां पर चीज मिसेंगे जो required है जो मैंने आपसे पूछिए what did you play? I, आप बोलेंगे I played dash क्योंके यही तो चीज मैंने पूछिए I played cricket whatever तो अब जरा इसकी position भी देख लीजे कहां पर आ रहा है cricket sentence में यह object की position पर आ रहा है तो means यह एक object है तो यह जो question था यह object question क्यालाता है I hope you have enjoyed a lot and you must have learned a lot of good things you know and if you liked our video so kindly share it and like it and as much as possible and try to subscribe our YouTube channel